हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को डबाएं लेटिस नीज़ सबसे पहले देखने के दिए पॉपुलर वाहन निर्माता कमपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा इन दिनों अपनी नई 7 सीटर एस यूवी कार को लॉंच करने की तयारी कर रही है माना जा रहा है कि यह नई 7 सीटर कार महिंद्रा एक्स यूवी 700 होगी जिसे कमपनी इस साल दिपावली से खीट पहले लॉंच करने पर विचार कर रही है इस एस यूवी कार को कई बार हम टेस्टिंग के दोरान की तस्वीरे देख चुके हैं आपको बता दे कि महिंद्रा की इस नई 7 सीटर एस यूवी को सबसे पहले इस साल दिल्ली आटो एक्सपो में दिखाया गया था जानकारी के अनुसार इस नई एस यूवी को महिंद्रा एंड महिंद्रा सान्यॉंग के साथ मिलकर डेवलप कर रही है माना जा रहा है कि यह एस यूवी साथ सीटर एस यूवी कार सान्यॉंग रेक्स्टन का अपग्रेडेड वर्जन होगा जानकारी के अनुसार इस नई एस यूवी कार में कमपनी द्वारा दमदार 2.5 लीटर 4 सिलेंडर टर्बो चार्ज डीजर इंजन दिया जाएगा जो कि इस एस यूवी को शांदार 187 बी एचपी की पावर के साथ 420 मीटर मीटर का टॉप जनरेट करता है इसके अलावा इस नई कार में 7 स्पीड आटोमेटिक गिया बॉक्स से लेस किया गया है जो कि इसके चारों वील्स को पावर जनरेट करने का काम करता है इसके फीचर्स की बात करें तो इसके केबिन में डियूल टोन डेशबोर दिया गया है जो की काफी स्टाइलिश लग रहा है इसमें दिया गया वुट फिनिश डेशबोर और इंगिला एर कंडिशन अवेंट्स इसके ग्राहकों को रॉयल फील कराएगा इसके अलावा इसमें 9.2 इंच का डिस्प्ले सिस्टम एंड्रोइट आटो और एपल कार्पले से लेस है इसकी टच्स्क्रीन 360 टिग्री कैमरे के लिए डिस्प्ले का भी काम करती है